नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमने ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज चलाई है, उसमें करीब 40 वीडियो के आसपास हो चुकी हैं। स्टार्टिंग से पढ़ा रहे हैं उसके अंदर, और अगर वो सारी वीडियोज आप देखते हैं तो आप एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं। तो अभी मैं बता रहा था कि आपको डिफरेंट लगन के मित्रों के बारे में कि हर लगन में, मेष लगन में, वृष लगन में, मिथुन लगन में कौन से ग्रह शुभ होते हैं और कौन से ग्रह अशुभ होते हैं, किन ग्रहों की दशा अच्छी जाती है, किन ग्रहों की दशा थोड़ी प्रॉब्लमेटिक होती है। तो आज हम थोड़ा पढ़ेंगे इसके बारे में कि मिथुन लगन के अलावा अब कर्क लगन, हमारे पास कर्क लगन आता है या सिंह लगन हमारे पास है, तो इन में हमारी दशा कैसी जाती है ग्रहों की, वो हम लोग देखेंगे कि इनमें कौन से ग्रह ऐसे हैं जिनकी दशा शुभ जाती है, कौन से ग्रह ऐसे हैं जिनकी दशा अशुभ जाती है। तो पहले आते हैं हम लोग कर्क लगन के ऊपर। तो कर्क लगन की कुंडली है, कैंसर लगन की कुंडली है, ये चार नंबर राशि यहाँ पे लिखी है, तो जाहिर है कर्क लगन की कुंडली है। और कर्क लगन की कुंडली में सबसे पहले हम आते हैं सूर्य पर। सूर्य इसमें द्वितीय भाव का स्वामी बनता है। तो सूर्य कैसा रहा इस कुंडली में, आप देखिए सूर्य इस कुंडली में कैसा है। सूर्य इस कुंडली में अच्छा प्लेनेट रहेगा क्योंकि चंद्रमा का मित्र है। तीसरे दूसरे घर का स्वामी यदि चंद्रमा का मित्र हो तो वो शुभ रहता है। तो सूर्य इस कुंडली में शुभ रहेगा, यानी इस कुंडली के कर्क लगन की जातक वाली कुंडली में सूर्य की अगर दशा आती है तो वो अच्छी जाएगी। अब आते हैं चंद्रमा। चंद्रमा इस कुंडली का लग्नेश है, वो लगन का स्वामी है। अब चूंकि वो लगन का स्वामी है तो लगन के स्वामी की दशा तो अच्छी जाती है, लग्नेश की दशा, लग्नेश की, भाग्येश की, पंचमेश की, इनकी दशा तो अच्छी जाती है। तो लग्नेश होने की वजह से चंद्रमा की दशा बहुत अच्छी जाएगी और चंद्रमा इस कुंडली के लिए बहुत शुभ ग्रह है। अब आते हैं मंगल। मंगल को अगर देखें तो मंगल के पास एक भाव तो केंद्र का है, दसवां भाव, और एक भाव त्रिकोण का है, पांचवां भाव। लेकिन केंद्र में इसकी मूल त्रिकोण राशि बैठी हुई है, केंद्र में इसकी मूल त्रिकोण राशि है एक नंबर, और आठ नंबर राशि इसकी पांचवें भाव। तो ये अकेला ऐसा ग्रह है जिसके पास एक केंद्र का भाव भी है और एक त्रिकोण का भाव भी है। तो ऐसे ग्रह जो केंद्र के स्वामी भी हों और साथ ही साथ त्रिकोण के स्वामी भी हों, वो ग्रह कुंडली के लिए पूर्ण योगकारी ग्रह होते हैं। शुभ छोड़ दीजिए, शुभ से भी कहीं ऊपर, मतलब पूर्ण योगकारी ग्रह होते हैं। तो ये जो मंगल है वो इस कुंडली के लिए पूर्ण योगकारी ग्रह माना जाएगा। तो मंगल को पूर्ण योगकारी ग्रह इस कुंडली के लिए माना गया है। ये आपने देखा। अब आते हैं हम लोग बुध पे कि बुध को इस कुंडली के लिए कैसा रहेगा।
बुध को देखिए, बुध की एक राशि पड़ती है बारहवें भाव में, दूसरी राशि पड़ती है तीसरे भाव। बारहवां भाव और तीसरा भाव दोनों भाव, बारहवां भाव तो व्यय का भाव है, तीसरा भाव बहुत सारे एक्स्ट्रा एफर्ट्स का भाव है, संघर्ष का भाव है, तो तीसरा भाव भी इतना अच्छा भाव नहीं होता। तो उस केस में बारहवें भाव और तीसरे भाव का स्वामी होने की वजह से बुध जो है वो इस कुंडली के लिए शुभ ग्रह नहीं है, इस कुंडली के लिए वो अशुभ ग्रह माना जाता है, यानी उसकी दशा भी बहुत अच्छी नहीं जाती। अब आते हैं बृहस्पति पर। बृहस्पति इस कुंडली में कैसा है? बृहस्पति देखिए, बृहस्पति की एक राशि छठे भाव में है, दूसरी राशि त्रिकोण में है। लेकिन बृहस्पति चूंकि पंचमेश त्रिकोणेश है और लगन का मित्र है, क्योंकि मैंने बताया कि जितने भी त्रिकोण के स्वामी होते हैं लगन का मित्र होते हैं, उसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। तो बृहस्पति इस कुंडली के लिए शुभ ग्रह माना जाएगा, क्योंकि वो त्रिकोण का स्वामी है और लग्नेश का मित्र भी है, लगन का मित्र भी है, चंद्रमा का मित्र भी है। इसमें एक चीज आप थोड़ा सा मुझे बताना मैं आपको चाहूंगा इसके अंदर, क्योंकि बृहस्पति की मूल त्रिकोण राशि छठे भाव में है। छठा भाव जो होता है रोग ऋण शत्रु का भाव होता है, ये हम लोग जानते हैं। तो मूल त्रिकोण राशि होने की वजह से चूंकि ग्रह अपनी मूल त्रिकोण राशि का ज्यादा इफेक्ट रखता है, तो इसके अंदर छठे भाव का भी कुछ गुण आ जाएंगे, यानी बृहस्पति की दशा में हम लोगों को कुछ रोग ऋण वगैरह भी मिल सकते हैं। जहां भाग्य उदय होगा वहां रोग ऋण भी हो सकता है। अब आइए शुक्र, शुक्र पे देखें तो ग्यारहवां भाव है और एक केंद्र का भाव है, चौथा भाव है। तो ग्यारहवां भाव इतना अच्छा नहीं होता, और केंद्र का भाव स्वामी होने से शुक्र जो है, मैंने बताया कि शुभ ग्रह आपके वो उनकी रिजल्ट शुभता खत्म हो जाती है उनकी, तो इसलिए ये कुंडली के लिए अशुभ ग्रह है। शुक्र इस कुंडली के लिए आपका अशुभ ग्रह। अब आते हैं शनि पे। शनि कैसा भाव है? शनि के पास एक केंद्र का स्वामी है, शनि के पास एक भाव हमारा आठवां भाव है। तो देखिए शनि के पे केंद्र का स्वामी होने की वजह से हमने कहा कि जो ग्रह पाप ग्रह केंद्र के स्वामी हो वो शुभ बन जाते हैं, शुभ रिजल्ट देते हैं। लेकिन यहाँ केंद्र का स्वामी तो है, बट एक्चुअली में वो स्वामी जो है आठवें भाव का गिना जाएगा, अष्टमेश कहा जाएगा, क्योंकि उसकी मूल त्रिकोण राशि अष्टम भाव में है। तो शनि इस कुंडली के लिए अच्छा ग्रह नहीं है, अशुभ ग्रह माना जाएगा कैंसर लगन की कुंडली के लिए। अब आते हैं हम लोग सिंह लगनी कुंडली। सिंह लगनी कुंडली में हम चलें सूर्य पे, तो सूर्य बनता है लग्नेश, क्योंकि यहाँ पांच नंबर राशि है तो लगन का स्वामी बनता है सूर्य, तो सूर्य लग्नेश बनता है, और लग्नेश की दशा तो अच्छी जाती है, ये हम जानते हैं। लग्नेश की और लग्नेश के मित्रों की दशा हमेशा अच्छी जाती है। तो सूर्य लग्नेश बना, इसलिए सूर्य इस कुंडली में शुभ ग्रह हो गया। चंद्रमा पे आते हैं, चंद्रमा इस कुंडली में द्वादशेश बनता है, बारहवें भाव का स्वामी बनता है सूर्य चंद्रमा। तो बारहवें भाव का स्वामी बनने से क्या हुआ?
चंद्रमा का, कि चंद्रमा इस कुंडली के लिए इतना अच्छा नहीं है क्योंकि बारहवें भाव का स्वामी है। आल्दो वो लगन का मित्र है तो ज्यादा बुरा नहीं करेगा, थोड़ा तटस्थ रहेगा। तटस्थ मतलब होता है, आप ये सोचिए कि कि भाई ना मैं बुरा कर रहा हूँ ना मैं बहुत अच्छा कर रहा हूँ, लेकिन मैं बहुत अच्छा तो नहीं कर रहा लेकिन बुरा भी नहीं कर रहा, तो वो हिसाब किताब वाली बात हो जाती है। क्योंकि चंद्रमा बारहवें भाव का स्वामी होने से तो होना चाहिए था अशुभ, बट लगन का मित्र है और लगन का मित्र होने से वो उसके अंदर शुभता भी है, तो इसलिए वो इस कुंडली में तटस्थ ग्रह है। मंगल को अगर देखें तो मंगल की एक राशि त्रिकोण में है, नवे भाव में है, एक राशि केंद्र में है। तो फिर दोबारा से यहाँ पर वो आ गया कि एक ही ग्रह केंद्र का स्वामी भी है और त्रिकोण का स्वामी भी है, और केंद्र त्रिकोण के स्वामी होने पर से मंगल इस कुंडली के लिए हो जाता है पूर्ण योगकारी, पूर्ण योगकारी ग्रह मंगल इस कुंडली के लिए बन जाता है। अब आते हैं बुध पे। बुध के पास ग्यारहवें भाव की राशि है और दूसरे भाव की राशि है। ग्यारहवें भाव की राशि होने से ठीक नहीं है, बताया था ग्यारहवें भाव का स्वामी जो है वो शुभ नहीं माना जाता, तो ग्यारहवें भाव की राशि वो ठीक नहीं है। और बुध जो है वो सूर्य का मित्र भी नहीं, सूर्य बुध को सम मानता है, मित्र नहीं मानता, इसलिए बुध इस कुंडली में हमारा अशुभ ग्रह काउंट होगा, यानी सिंह लगन वालों के लिए बुध जो है वो अशुभ ग्रह काउंट होगा, उसकी दशा इतनी अच्छी नहीं जाएगी। बृहस्पति पे हम लोग आते हैं तो बृहस्पति के पास एक राशि उसकी पंचम भाव में है, एक राशि उसकी अष्टम भाव में है, लेकिन पंचम भाव में उसकी मूल त्रिकोण राशि है। और मैंने आपको बताया कि त्रिकोण के स्वामी लगन के मित्र होते हैं और लग्नेश के मित्र की दशा हमेशा अच्छी जाती है, इसलिए बृहस्पति इस कुंडली के लिए शुभ ग्रह है और बृहस्पति की दशा इस कुंडली वालों के लिए अच्छी जाएगी। शुक्र को देखते हैं, शुक्र की एक राशि तीसरे भाव में है, एक राशि केंद्र में। अब तीसरा भाव अच्छा नहीं होता, ये हमने जिक्र कर दिया, और उसकी मूल त्रिकोण राशि ही शुक्र की तीसरे भाव में है, तो ये शुक्र इस कुंडली के लिए अच्छा ग्रह काउंट नहीं होगा सिंह लगन के लिए, उसकी दशा इतनी अच्छी नहीं जाती। शनि के लिए देखें अगर हम, शनि इस कुंडली में दस नंबर राशि उसकी छठे भाव में है और एक नंबर, ग्यारह नंबर राशि उसकी केंद्र में है, सप्तम भाव में है। और केंद्र के स्वामी अगर शनि हो जाए तो क्या होगा? छठा भाव में उसकी भी राशि है, एक राशि छठे भाव में है तो षष्ठेश भी है। अब षष्ठेश होने से शनि जो है इस कुंडली के लिए वो शुभ नहीं कहलाता। अब आगे चलते हैं हम लोग वर्गो लगन पे, यानी कन्या लगन पे। कन्या लगन पे हम लोग आते हैं, सबसे पहले सूर्य लेते हैं। सूर्य बारहवें भाव का स्वामी है और बुध जो है इसका मित्र है, तो सूर्य क्या इस कुंडली में हो जाएगा?
आप सोचिए, सूर्य इस कुंडली में क्या हो सकता है? सूर्य बारहवें घर का स्वामी हो गया तो बारहवें घर का स्वामी होना तो अच्छी बात नहीं है, ये तो हम जानते हैं, लेकिन वो लगन का मित्र है, इसलिए तटस्थ ग्रह हो गया। सूर्य इसके अंदर मतलब बुरा रिज़ल्ट तो नहीं देगा, बहुत अच्छा नहीं तो बुरा रिज़ल्ट तो बिल्कुल नहीं देगा सूर्य इसके अंदर। चंद्रमा इस कुंडली में कैसा ग्रह है? चंद्रमा की राशि ग्यारहवें भाव में है तो ग्यारहवां भाव का स्वामी होना अच्छी बात नहीं, तो चंद्रमा इस कुंडली के लिए अच्छा ग्रह नहीं है। मंगल को देखें तो मंगल की एक राशि आठवें भाव में है, एक राशि तीसरे भाव में है। तीसरा भाव भी गड़बड़ होता है, एफर्ट्स का भाव होता है, एक्स्ट्रा एफर्ट्स का भाव होता है, और आठवां भाव तो है ही रोग, ऋण, कड़े, कलह, पीड़ा, मृत्यु कारक कष्ट, इनका भाव होता है। तो ये जो आठवां भाव का स्वामी में इसकी मूल त्रिकोण राशि चली गई है और आठवें भाव का स्वामी है, इसलिए मंगल इस कुंडली के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। बुध अगर देखें, बुध को देखिए तो बुध इस कुंडली के लिए लग्नेश बनता है, एक राशि उसकी लगन में है तो बुध इस कुंडली के लिए लग्नेश बनता है, और लग्नेश बनने से बुध इस कुंडली के लिए शुभ ग्रह हो जाता है, क्योंकि लग्नेश की, पंचमेश की और नवमेश की, इन तीनों की दशा जो होती है वो शुभ जाती है, ये दोनों तीनों कुंडली के लिए शुभ होते हैं। बृहस्पति पे आते हैं, बृहस्पति केंद्र का स्वामी, दोनों राशियाँ उसकी केंद्र में है, नौ नंबर राशि चौथे भाव में है, बारह नंबर राशि उसकी सातवें भाव में। अब केंद्र का स्वामी होने पे शुभ ग्रह को केंद्राधिपति दोष लग जाता है, जिसकी वजह से वो अपनी शुभता भंग हो जाती है उसकी। तो इसलिए बृहस्पति इस कुंडली के लिए शुभ ग्रह काउंट नहीं होगा, बृहस्पति इस कुंडली के लिए अशुभ ग्रह ही काउंट होगा। अब आते हैं शुक्र पे। शुक्र को देखें तो उसकी एक राशि सात दूसरे भाव में है, एक राशि नवे भाव में है, और त्रिकोण का स्वामी है शुक्र, तो त्रिकोण का स्वामी है, लगन का मित्र भी होता है, इसलिए शुक्र इस कुंडली के लिए शुभ ग्रह माना जाएगा। शनि इस कुंडली में कैसा माना जाएगा कि शनि इस कुंडली के लिए दस भाव का स्वामी भी है और ग्यारहवें भाव का स्वामी। शनि इस कुंडली में छठे पाँचवें भाव का स्वामी है और छठे भाव का स्वामी भी है, तो पांचवा भाव त्रिकोण भाव हो गया। और हमने कहा कि त्रिकोण के स्वामी जो होते हैं वो लगन के मित्र होते हैं, तो त्रिकोण के स्वामी होने की वजह से ये शुभ ग्रह हो गया। लेकिन एक प्रॉब्लम इसमें है कि शनि छठे भाव का स्वामी होने के कारण, क्योंकि उसकी मूल त्रिकोण राशि छठे भाव में है, इसलिए वो ज्यादा इफेक्ट जो है वो छठे भाव का रखेगा। तो छठे भाव का स्वामी होने से वो कुछ थोड़े अशुभ रिजल्ट भी देगा, इसलिए शनि को इस कुंडली में मिक्स रिजल्ट वाला बोलते हैं कि वो मिक्स रिजल्ट देगा, कुछ अच्छे भी देगा कुछ बुरे भी रिजल्ट देगा शनि इस कुंडली के अंदर उसकी दशा आएगी। तो ये थे कन्या लगन, सिंह लगन और कर्क लगन की कुंडली में कौन कौन से ग्रह ऐसे हैं जो शुभ माने जाते हैं, कौन से ग्रह ऐसे हैं जो अशुभ माने जाते हैं, किनकी दशा शुभ जाएगी, किनकी दशा अशुभ जाएगी, ये मैंने आपको बताया। इसके साथ ही एक जरूरी सूचना है, हम लोग astrology का कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं फ्रॉम बेसिक टू एडवांस। जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। और उसके अलावा अष्टक वर्ग रेमेडीज का कोर्स भी कर रहे हैं, जो चाहें वो ज्वाइन कर सकते हैं दिए गए नंबर पर संपर्क करके। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।